Hello and नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका और एक नए वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे Kunal Kapoor जी की सभी फिल्मों के लिस्ट, बॉक्स ऑफिस कलेक्शन और वर्डिक्ट के बारे में। दोस्तों वीडियो शुरू होने से पहले आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो
चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों Kunal Kapoor जी ने अपनी फिल्मी करियर की शुरुआत साल दो हज़ार चार में आई मीनाक्षी फिल्म से करी थी और इस फिल्म की बजट तो थी दोस्तों चार करोड़ की, लेकिन इसने वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की मात्र पचासी लाख की और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर डिजास्टर रही। इसके बाद दो हज़ार छह में कुणाल जी की दूसरी फिल्म आई थी rang de basanti और दोस्तों इस फिल्म की बजट थी अट्ठाईस करोड़ की। फिल्म की कमाई हुई थी संतानवे करोड़ इक्यानवे लाख की और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट रही। इसके बाद दो हज़ार सात में इनकी फिल्म आती है हैट्रिक और नौ करोड़ की बजट से बनी फिल्म की कमाई हुई सात करोड़ छब्बीस लाख और यह डिजास्टर रही। इसके बाद इनकी फिल्म आई लगा चुनरी में दाग। फिल्म की बजट थी दोस्तों बीस करोड़ की और इसने कमाई छत्तीस करोड़ अड़सठ लाख और यह बॉक्स ऑफिस पर बिलो एवरेज रही। इसी साल ही आई आजा नचले और इसकी बजट थी बीस करोड़ की। फिल्म ने कमाई वर्ल्ड वाइड अट्ठाईस करोड़ चवालीस लाख और यह फ्लॉप रही। इसके बाद दो हज़ार आठ में कुणाल जी की फिल्म आई थी बचना ए हसीनो और दोस्तों इस फिल्म की बजट थी तेईस करोड़ की और इसकी कमाई हुई इकसठ करोड़ संतावन लाख। इसी के साथ ही यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट रही। इसी साल ही इनकी film I welcome to Sajjanpur और नौ करोड़ की बजट से बनी फिल्म ने अपने भारत से कमाई तेरह करोड़ साठ लाख की और यह बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही। इसके बाद दो हज़ार दस में इनकी फिल्म आई लम्हा। फिल्म की बजट थी दोस्तों पच्चीस करोड़, भारत से इसने कमाई मात्र बारह करोड़ पैंतीस लाख। इसी के साथ ही यह डिजास्टर रही। इसके बाद दो हज़ार ग्यारह में कुणाल जी की फिल्म आई डॉन टू और दोस्तों इस फिल्म की बजट थी छिहत्तर करोड़ की। फिल्म ने दुनिया भर से दो सौ नौ करोड़ पचपन लाख की कमाई की। इसी के साथ ही यह बॉक्स ऑफिस पर हिट रही। इसके बाद दो हज़ार बारह में इनकी फिल्म I love शव ते चिकन खुराना और दोस्तों इसकी बजट थी ग्यारह करोड़ की और इसने कमाई करी चौदह करोड़ चौरानवे लाख और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही। इसके बाद दो हज़ार पंद्रह में आई कौन कितने पानी में और इसने कमाई पैंतीस लाख और यह डिजास्टर रही। इसके बाद दो हज़ार सोलह में कुणाल जी की फिल्म आई डियर जिंदगी और दोस्तों इस फिल्म की बजट थी तैंतीस करोड़ की। फिल्म ने दुनिया भर से एक सौ उनचालीस करोड़ उनतीस लाख की बम्पर कमाई करी और मेरे दोस्त यह फिल्म तो बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर रही। इसके बाद दो हज़ार सत्रह में इनकी एक मलयालम फिल्म आई वीरम और यह डिजास्टर हुई थी। और इसी साल ही आई थी राग देश। इस फिल्म ने कमाई एक करोड़ अठारह लाख की और दोस्त यह भी डिजास्टर हुई थी।
अगली फिल्म आई कुणाल जी की साल दो हज़ार अठारह में गोल्ड और दोस्तों इस फिल्म की बजट थी पचपन करोड़ की। फिल्म ने कलेक्शन करी एक सौ उनसठ करोड़ की और यह बॉक्स ऑफिस पर हिट हुई थी। इसी साल ही इनकी एक तेलुगु फिल्म आई देवादास और दोस्तों इस फिल्म की बजट थी पैंतीस करोड़ की और इसने कमाई सैतालीस करोड़ पाँच लाख और यह फिल्म बिलो एवरेज रही। और दोस्तों इसी साल ही इनकी एक इंग्लिश फिल्म आई थी नोबेल मैन और यह डिजास्टर हुई थी। अगली फिल्म आई कुणाल जी की साल दो हज़ार इक्कीस में कोई जाने ना। आठ करोड़ की बजट से बनी इस फिल्म ने कमाई करी मात्र बावन लाख की। इसी के साथ ही दोस्तों यह फिल्म तो डिजास्टर हुई थी। और इसी साल ही इनकी फिल्म आई अनकही कहानियां और इस फिल्म को ओ टी टी प्लेटफॉर्म नेटफ्लिक्स पे रिलीज की गई थी। तो दोस्तों यह था Kunal Kapoor जी का अब तक का फिल्मी सफर। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। साथ में अगर चैनल पर नए हो तो दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सिलेक्ट कर दे, जिससे आप हमारे आने वाले वीडियो को मिस ना कर सके। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों।
खत्म, बाय बाय, टाटा।